नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Kisan Tak में। मैं हूं आपके साथ संध्या बिष्ट। बात करेंगे मौसम को लेकर। जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि आखिरकार वो घड़ी आ गई जब लोग इंतजार कर रहे थे कि मौसम में बदलाव हो, तो दिल्ली-एनसीआर में कई जगह पर हल्की बूंदाबांदी देखने को मिल रही है। तेज हवाओं के साथ लोगों को थोड़ी बहुत राहत मिलती नजर आ रही है। लेकिन अब जिस तरीके से ये कहा जा रहा है कि जल्द ही प्री मॉनसून दस्तक देने वाला है, तो फिलहाल अब जानते हैं कि अगले 24 घंटे कैसा रहेगा देश भर का मौसम। दोस्तों, आपके सामने ये मैप जहां पर आप नजर डालेंगे, पर्वतीय क्षेत्रों से शुरुआत कर लेते हैं, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड। यहाँ पर आपको बता दें कि कई ऐसे जम्मू कश्मीर में भी बारिश का दौर देखने को मिल रहा है, कई जगह पर तो हल्की बर्फबारी भी हो रही है। इसी तरीके से हिमाचल प्रदेश से भी कई रिपोर्ट निकलकर सामने आ रही है कि बारिश का दौर शुरू हो चुका है, लोगों को राहत मिलनी शुरू हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि अगर मैं पंजाब की बात करूं तो यहाँ पर आज ग्रीन Alert है, यानी कि कोई अभी गतिविधि ज्यादा नहीं देखने को मिल रही है। इसी तरीके से राजस्थान में भी मौसम बेहतर बना हुआ है। मध्य प्रदेश की बात करूं तो मध्य प्रदेश में देख सकते हैं कि बारिश को लेकर Alert जारी किया गया है और यहाँ पर हवा की तेज गति भी देखने को मिल रही है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो पिछले कई दिनों से यहाँ पर heatwave को लेकर रेड Alert जारी किया गया था, काफी ज्यादा तापमान बढ़ गया था, लेकिन अभी भी बारिश का जो दौर है वो हल्की बूंदाबांदी देखने को मिल रही है। वहीं बिहार की अगर मैं बात करूं, बिहार में भी हल्की बूंदाबांदी अगले 24 घंटे के दरमियान देखने को मिल सकती है। इसी तरीके से ओडिशा में भी आप नजर डालेंगे कि तेज हवा के चलते बारिश की गतिविधि भी देखने को मिल रही है। वहीं छत्तीसगढ़ में भी कुछ ऐसे ही स्थिति बनती नजर आ रही है। अब बात कर लेते हैं कोंकण और गोवा की। यहाँ पर हवा की तेज गति लगातार जारी है और इसी तरीके से नीचे की तरफ नजर डालेंगे तो कहीं पर बारिश को लेकर मध्य महाराष्ट्र में बारिश को लेकर ऑरेंज Alert जारी किया गया है। लगातार बारिश यहाँ पर देखने को मिल रही है। वहीं अगर बाकी राज्यों की बात की जाए जिसमें कि कोस्टल आंध्र प्रदेश हो गया, यहाँ पर भी हवा की तेज गति देखने को मिली है। तमिलनाडु, पुडुचेरी बारिश का ऑरेंज Alert अगले 24 घंटे के लिए जारी किया गया है। और केरल की बात की जाए, केरल में भी भारी बारिश हो सकती है। और बाकी राज्यों की बात की जाए, रायलसीमा हो गया, यहाँ पर इस जगह पर भी हवा की तेज गति देखने को मिल रही है। वेस्ट बंगाल, सिक्किम में भी बारिश को लेकर Alert जारी है। असम, मेघालय में भी बारिश का दौर देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों, उत्तर भारत की अगर मैं बात करूं तो उत्तर भारत जो भीषण गर्मी की चपेट में आसमान से बरसती आग से लोग परेशान थे, तापमान सैंतालीस को भी पार कर गया था और कई जगह पर तो पचास तक पहुंच गया था। ऐसे में प्री मॉनसून की गतिविधि भी यूपी में ये कहा जा रहा है कि जल्द ही शुरुआत हो जाएगी और धीरे-धीरे अब मॉनसून की शुरुआत होने जा रही है। तो ऐसे में अब लोगों को जल्दी गर्मी से राहत मिलती नजर आ रही है। तो आपको बता दें कि अब बारिश का दौर लगातार देखने को मिल सकता है। अगले कुछ दिनों तक लोगों को भीषण गर्मी से थोड़ी बहुत राहत मिलेगी। तो दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Kisan Tak.
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।